Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो मेरे प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि रोज की तरह आज भी आपके साथ करने वाले हैं चर्चा आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम के विषय में, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। तो साथियों, दैनिक राशिफल की चर्चा तो करेंगे, उससे पहले आपको पंचांग के विषय में भी जानकारी देंगे और ये बताना भी चाहेंगे कि ये दैनिक राशिफल आपका जो कि पूर्ण रूप से ग्रह गोचर की वर्तमान स्थिति पर आधारित है, वह वह और ये पंचांग दोनों दिनांक 25 मई सन 2024 दिन शनिवार विक्रम संवत 2081 के हैं। हिंदी का महीना ज्येष्ठ का महीना चल रहा है, पक्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है, तिथि हो गई आज द्वितीया यानी कि दौज, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा, योग रहेगा सिद्ध, करण होगा तैतिल और राशि होगी आज वृश्चिक। लेकिन चंद्रमा आज प्रातः दस बजकर छत्तीस मिनट पर अपनी नीच राशि वृश्चिक से निकलेंगे और अपनी सम राशि धनु में करेंगे प्रवेश। राहु काल की समय अवधि रहेगी प्रातः आठ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर चौंतीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर के दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। और ये थी स्थिति पंचांग की, जिसको अभी हमने आपके साथ साझा किया। अब करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने दैनिक राशिफल के विषय में और आरंभ करेंगे मेष राशि से, जिनका एरीज साइन है, और एक एक करके मीन राशि तक सभी के विषय में बात करेंगे और जानेंगे कि आज 25 मई 2024 दिन शनिवार आपका कैसा जाने वाला है। तो साथियों, सबसे पहले मेष राशि के जातक जिनका एरीज साइन है, बताना चाहेंगे प्रिय साथियों, आज के दिन आप यानी कि शनिवार के दिन अपने बुद्धि के द्वारा आप जटिल से जटिल कार्य भी सुलझा लेंगे। स्टूडेंट्स हैं वो भी आज के दिन अच्छे परिणामों की प्राप्ति उनको हो पाएगी अपनी एजुकेशन से रिलेटेड। लेकिन दूसरी ओर जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको थोड़ी सी मेहनत अधिक करनी पड़ेगी। जैसा कि हम बार बार बोल रहे हैं, हर रोज़ यही बात बोल रहे हैं, ग्रहों की स्थिति कुछ ऐसी है कि हायर स्टडीज़ करने वालों को कुछ अधिक परिश्रम करने के उपरांत ही सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। लेकिन मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि घर परिवार के सदस्यों के साथ आपके अच्छे संबंध बने रहेंगे और आपका व्यवहार भी सभी के साथ काफ़ी हद तक ठीक रहेगा। बस अपने स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखिएगा। स्वास्थ्य को लेकर के विशेष रूप से आँख या दांत से संबंधित प्रॉब्लम आपको हो सकती है, तो स्वास्थ्य का आप अपने हर तरीके से ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। उपाय आज के लिए आपका बनता है कि आज एक तो आप काली चीज़ों का दान अगर आप करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, जैसे कि काले तिल हो गए, जैसे कि काला कंबल हो गया या काले शूज़ हो गए, इस तरीके की चीज़ों का आप दान करें तो आपके लिए काफ़ी अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने वाली है।
आगे बात करते हैं वृषभ राशि के जो जातक हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका टॉरस साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, आप जो वृषभ राशि के जातक हैं, आपके लिए सबसे अच्छी बात क्या है, वो ये हो रही है कि एक तो आपके मान सम्मान में हम देख रहे हैं कि वृद्धि हो रही है, मान सम्मान की प्राप्ति के योग बन रहे हैं और मान सम्मान की प्राप्ति आप करेंगे, पहली बात। दूसरी बात ये कि जो भी अपने ऐसे कार्य हैं कि जो ज्ञान के द्वारा, जहाँ पर ज्ञान की आवश्यकता है, वो तो आप बहुत आसानी से उनको पूरा कर लेंगे और बड़े कम समय में कर लेंगे सफलतापूर्वक, क्योंकि यहाँ पर गुरु बृहस्पति आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही आप थोड़ा सा रोमांटिक मूड में भी रहेंगे आज के दिन, और रोमांटिक मूड जो रहेगा ये अच्छी बात होती है, आदमी प्रसन्न रहे, रोमांटिक मूड में रहे तो बहुत अच्छा रहता है, खुशी खुशी आदमी स्वस्थ रहता है, सबसे बड़ी बात तो ये है। और दूसरी बात ये है कि आप सबके साथ मिल करके सब एज ए टीम काम करने में बिलीव करेंगे और आप अपने सेम इसी तरीके से जो आपका लाइफ पार्टनर है उसके साथ भी आप अच्छा समय व्यतीत करेंगे, वैवाहिक सुखों का भी आनंद लेंगे। लेकिन जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वे भी कुछ अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति कर सकें, उसके लिए मैं आपसे बताना चाहूँगा कि उपाय आप क्या करें। आज के दिन आपके लिए उपाय बनता है कि आप जो स्टूडेंट्स हैं वो एक जटा वाला नारियल लेकर के बहते जल में प्रवाह कर दें, बस इतना करना है आपको। और माँ सरस्वती जी की और हनुमान जी की पूजा करना बिल्कुल ना भूलें। आगे बात करेंगे मिथुन राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कि जेमिनी साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, जो आपको धन की इनकम है, मतलब इनकम जो है पैसे की जो इनकम हो रही है वो अच्छी मात्रा में रहेगी, बराबर रहेगी, स्टूडेंट्स भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति करेंगे। लेकिन अपने जो आपका लाइफ पार्टनर है उसके साथ कुछ बातों को लेकर के आपकी डिफरेंसेस उभर करके आ सकते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छे ढंग से रहें उन, और देखिए जहाँ तक हो सकता है आपकी कोशिश तो वैसे रहेगी तो यही, और आप उसमें सक्सेस भी होंगे। ग्रहों की ओर से कुछ ऐसा ही संकेत है कि आपकी भी इच्छा रहेगी कि भाई किसी भी प्रकार का कोई कलेश तनाव पैदा ना हो अपने जीवन साथी के साथ। माहौल तो ऐसा ही बनेगा, लेकिन आप चीज़ों को हैंडल आराम से कर पाएंगे, आपके विरोधी भी शांत रहेंगे। और मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला है तो उसमें आपके लिए बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग बने हुए हैं। और कोई अगर आप कोई लोन आदि लेने की इच्छुक इच्छुक हैं तो वहाँ से भी आपका कार्य अब बन सकता है। यदि पहले से आप एफर्ट कर रहे थे, कार्य नहीं बन पा रहा था, अब बन अब बन सकता है। तो प्रिय साथियों, आज का दिन आपके लिए इस मामले में काफ़ी फेवरेबल है। प्रिय साथियों, थोड़ा सा इस बात की ज़रूर है कि आपके कार्य क्षेत्र में, वर्क प्लेस में आपके लिए चैलेंजेस ज़रूर हैं, तो मैं उसके लिए आपको बताना चाहूँगा कि आज के दिन आप कच्चा कोयला जो होता है कच्चा कोयला सवा किलो, या अपने वजन के बराबर, अगर वजन के बराबर नहीं कर सकते हैं तो सवा किलो कच्चा कोयला लेकर के बहते जल में प्रवाह कीजिएगा और हनुमान जी की भक्ति अवश्य करें। जिस रूप में जैसे भी आपको आसानी लगती है हनुमान जी का ध्यान अवश्य करें। जैसे जैसे जितनी अच्छी तरीके से आप उनकी भक्ति करेंगे उतनी ही समस्याएं आपके वर्क प्लेस में कम होंगी, ये मान के चलें। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कैंसर साइन है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, स्टूडेंट्स कर्क राशि के काफ़ी अच्छा करने की उनकी कोशिश रहेगी। थोड़ा बीच बीच में हो सकता है कि उनका मूड कुछ अपसेट हो जाए, कुछ चीज़ों को देख करके, कुछ चैप्टर पढ़ के या किसी किसी भी बात को लेकर के पढ़ाई से रिलेटेड थोड़ा मूड अपसेट भी हो सकता है, लेकिन आप अपने आप को संभाल पाएंगे और संभाल पाने के बाद अपना वापस फोकस अपना पढ़ाई पर कर पाएंगे और करने के उपरांत आप सामान्य परिणामों की प्राप्ति कर पाएंगे। दूसरी ओर अगर मैं कहूं कि धन का आगमन, तो धन का आगमन भी सामान्य से मध्यम रूप से आपके लिए होता रहेगा। मित्र भी आपके लिए, मित्रता भी आपकी जो है वो आपके लिए सहयोग करने को तत्पर रहेंगे। मित्र लोग जो हैं आपके, उनका भी सहयोग आपको मिलता रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं सुख सुविधाओं का लाभ लेने से आप वंचित रह सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके लिए अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग बने हुए हैं, मगर भाग्य में थोड़ा सा अवरोध है और आपके एनर्जी लेवल को लेकर के भी यहाँ पर थोड़ी हमें कमी लगती है। लेकिन आपका एनर्जी लेवल बराबर रहे, परिश्रम आप बराबर करें, भाग्य आपका मजबूत हो, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए करना है एक जटा वाला नारियल लें और ग्यारह साबुत बादाम लें और फिर वो एक काले कपड़े में, नए काले कपड़े में बांध करके उसकी पोटली बना करके और बहते जल में प्रवाह कर दीजिए। तो ऐसा करने से आपके जो है सारी समस्याएं दूर होंगी। आगे बात करेंगे सिंह राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका लियो साइन बनता है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, आप, आप अपने कार्य क्षेत्र में बहुत अधिक, मैं ये तो नहीं कहता कि बहुत एकदम शाइन करेंगे या बहुत चमक जाएंगे या आपका बहुत ज़बरदस्त प्रभुत्व बना रहेगा, इन्फ्लुएंस बना रहेगा, लेकिन फिर भी इतना सब कुछ तो मैं करने की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा आपको एक माहौल मिलने वाला है अपने वर्क प्लेस पर आज के दिन। और कुछ मामलों में हो सकता है आपको असंतुष्टि रहे, लेकिन काफ़ी कुछ चीज़ों को लेकर के आप संतुष्ट भी रहेंगे अपने वर्क प्लेस में, अपने कार्यों के प्रति, कार्यों को लेकर के। दूसरी ओर आपका एनर्जी लेवल अच्छा रहेगा, मेहनत अच्छी करेंगे, परिश्रम के द्वारा आप सभी चीज़ों पर विजय हासिल करेंगे, सफलता हासिल करेंगे और अपने रुके हुए कार्यों को भी आप पूरा कर सकते हैं आज के दिन। इतना अच्छा योग है। बस थोड़ा सा अपने घर परिवार के जो बुजुर्ग हैं, सदस्य हैं, उनके साथ तालमेल बना के रखने की कोशिश आपकी ज़रूर रहनी चाहिए, ताकि उनसे भी बराबर मात्रा में सहयोग आप प्राप्त कर सकें।
वैवाहिक जीवन मध्यम तरीके से निकल रहा है, निकलता चलेगा। इसी प्रकार इनकम भी आपको सामान्य से मध्यम रूप से हो रही है, होती रहेगी। प्रिय साथियों, स्टूडेंट्स क्या करें? स्टूडेंट्स को थोड़ी सी अधिक मेहनत करनी पड़ रही है और करनी पड़ेगी, और अगर आप मेहनत अधिक करेंगे तो सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति आज के दिन आपको हो पाएगी। उपाय आज के दिन आपको करना क्या है? प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आज के दिन शनिवार का दिन है। आप शनि मंदिर में जाकर के शनि चालीसा का बैठ करके वहाँ पाठ करें, शनि देव को सरसों का तेल से उनका अभिषेक करें, प्रसाद चढ़ाएं। प्रसाद में आप घर से अगर मीठी पूरी बनवा करके ले जा सकते हैं, उसका भोग लगाएंगे तो शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं। ये करेंगे तो आपके काफ़ी कार्य जो हैं, रुके हुए कार्य भी पूरे होंगे। और साथ ही अगर हनुमान जी की भी भक्ति आप करते हैं, किसी भी रूप में करें, आप हनुमान स्तोत्र का पाठ कर लें वहाँ बैठ करके, तो भी आपके सारे कष्ट दूर होंगे। आगे बात करेंगे कन्या राशि के जातकों के लिए जिनका विर्गो साइन है। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि जो आप कन्या राशि के हमारे मित्र हैं, आपके भाग्य, मैं यही कहूँगा कि 50% आपका साथ देगा। 50% में थोड़ी कमी है, लेकिन यहाँ पर एक बात और भी है कि एक तरफ तो आपका मन करेगा कि आज काम पर नहीं जाते, काम सुबह प्रातःकाल जब उठेंगे तो या तो उठने के साथ आपके मन में आलस्य आएगा, या उठने के बाद थोड़ा ऐसा महसूस करेंगे कि आज काम पे नहीं जाना है, वर्क प्लेस पे नहीं जाना है, थोड़ा आलस्य रहेगा, आलसी स्वभाव रहेगा। लेकिन फिर भी आप अपने आप को तैयार करेंगे और काम पर भी जाएंगे आलस्य त्याग करके। तो ये तो एक थोड़ा सा इस तरीके की मेंटालिटी सुबह आपके टाइम आपकी मनोस्थिति रहने वाली है। और दूसरी ओर मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि अगर हो सके तो छोटी दूरी की यात्राएं करने से बचिएगा, अच्छा रहेगा। और जो आपके वैवाहिक संबंध है उसमें किसी प्रकार का तनाव, टेंशन आपके लिए ना हो, अगर है तो वो दूर हो, उसके लिए उपाय आपको देंगे। वैसे तो शनिदेव की कृपा आपके ऊपर हो रही है और आपके जो विरोधी हैं शनिदेव उनको पूरी तरह से शांत किए हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दूर दराज की यात्राओं में आपको तकलीफ हो सकती है, आपके चोट फेंट लग सकती है, या फिर आपका कोई सामान चोरी हो सकता है, तो उससे आपको थोड़ा इन बातों का रखना होगा ध्यान। वैसे धन की स्थिति बेटर रहेगी, धन आपके हाथ में आपको दिखाई देगा। लेकिन मैं यहाँ पर यह भी कहूँ कि अगर आप ये उम्मीद करते हैं कि आज के दिन कहीं से धन का आगमन होगा या किसी के पास आपका पैसा है वो आ जाएगा, उसकी उम्मीद करना बेकार है, उसके बारे में सोचना आज के दिन बेकार है। तो कहीं से एक्स्ट्रा इनकम आपको होने की आज के दिन कोई चांसेस नहीं है। हाँ, इतना है कि आपको जो आपकी नीड है, पैसे की जो ज़रूरत है, उतना ज़रूर कहीं ना कहीं से हो जाएगा, चाहे किसी भी रूप में हो, तो वो स्थिति तो आपकी रहेगी। बाकी जो आपकी मुट्ठी में धन है वो अच्छी मात्रा में है, स्थिति मजबूत रहेगी धन की। प्रिय साथियों, उपाय आप आज के दिन क्या करें? तो उपाय तो आपके लिए यही बनता है कि एक तो आप मादक पदार्थों का बिल्कुल सेवन ना करें और तामसिक भोजन भी बिल्कुल ना करें, और चाहे महिला हैं या पुरुष हैं। और महिलाएं जो हैं वो भी हनुमान चालीसा का पाठ निरंतर करें अगर चाहते हैं कि भाई आपका मैरिड लाइफ अच्छा चलता रहे। और जो पुरुष हैं वो बजरंग बाण का पाठ करें और हनुमान जी की आरती तो करनी ही है, साथ में मीठे का प्रसाद भी आप चढ़ाएं, जैसे कि बेसन के लड्डू या बूंदी का प्रसाद आप चढ़ाएं और उसको बांटिएगा। ये उपाय आप कन्या राशि के जातक जरूर करें। अब साथियों चर्चा करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन है। बताना चाहेंगे वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा, सुखद रहेगा आज के दिन, और आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ भी संबंध सामान्य से मध्यम रहेंगे। थोड़ी बहुत एक दूसरे से छुटमुट छुटमुट शिकायतें जरूर रह सकती हैं, लेकिन अगर वो भी आप चाहेंगे कि ये शिकायतें उनकी दूर कर दी जाएं तो आप बहुत आराम से आसानी के साथ उनकी शिकायतों को भी दूर कर पाएंगे और उनके प्रति जो आपकी जिम्मेदारियां हैं वो भी आप पूरी कर पाएंगे। लेकिन थोड़ा वर्क प्लेस में आपको सावधानी से कार्य करने होंगे अपने आज के दिन, और सावधान रहना होगा और अपने कार्यों को पूरे ईमानदारी के साथ और पूरा लगन के साथ करने की आवश्यकता है, ताकि आपको आपके जो सीनियर्स हैं, क्योंकि आपके जो सीनियर्स हैं उनकी भी आपके ऊपर और आपके कार्य को लेकर के उनकी पूरी नज़र है। तो इस बात का भी आपके मन में रहनी चाहिए बात कि आपका कोई कार्य आपके द्वारा बिगड़ने ना पाए, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाग्य का सहयोग आपको मिलता रहेगा और बुद्धि के द्वारा भी आप अपने काफ़ी कार्यों को आज के दिन हल कर पाएंगे। प्रिय साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहूँगा कि देखिए, आपका व्यवहार यूँ तो सभी के साथ बहुत अच्छा रहने वाला है। आप कुछ अपनी वाणी और व्यवहार के कारण भी लोगों को प्रभावित कर पाएंगे। हाँ, मैं इतना ज़रूर कहूँगा यहाँ पर कि देखिए, जो आपका कहीं पर भी कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है उसमें कुछ आपके लिए समस्याएं बन सकती हैं, आपको टेंशन हो सकती है उन चीज़ों को लेकर के। तो क्या उपाय करें कि जो वहाँ पर ऐसे कार्यों में आपको टेंशन ना हो या विरोधी आपको परेशान ना करें, शत्रु आपको परेशान ना कर सकें, आपका कोई नुकसान ना कर सकें। तो प्रिय साथियों, उसके लिए फिर आप ओम राम राहवे नमः इस मंत्र की एक माला या तीन माला प्रतिदिन करिए, पूरे महीने करिए। मैं आज की बात नहीं कहता हूँ, चाहे हम ये उपाय आपको आगे बताएं या ना बताएं, ये आपके लिए परम आवश्यक उपाय है। और दूसरा है ओम अंग अंगारकाय नमः, तीन माला इस मंत्र की ओम राम राहवे नमः, तीन माला इस मंत्र की ओम अंग अंगारकाय नमः। ये आप जरूर करें अगर आप चाहते हैं कि आपको सभी प्रकार की तकलीफों से छुटकारा मिले। आगे चलते हैं वृश्चिक राशि पर, जिनका स्कॉर्पियो साइन है। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि देखिए, आपके वैवाहिक जीवन में वैसे तो किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ पूरी तरीके से काफ़ी वैवाहिक सुखों का आनंद लेंगे और थोड़ा जो उनके स्वास्थ्य में थोड़ी कमी या न दिखाई देती है किसी प्रकार की, वो भी आज के दिन जो अभी बनी हुई थी उसमें कुछ सुधार होते हुए भी आप देख सकते हैं आज के दिन। और काफ़ी रोमांटिक मूड में भी रहेंगे। और कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित, अगर कुछ चीज़ों में परेशानी आती भी हैं, कठिनाइयाँ आती भी हैं, तो आप अपने ज्ञान के द्वारा उन सभी चीज़ों को बहुत आसानी से हल कर पाएंगे। लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं, छात्र जो हैं वृश्चिक राशि के, उनको मैं बराबर बोल रहा हूं कि भाई अंगारक योग बनने के कारण पूरे महीने ही आपको अपनी पढ़ाई को लेकर के समस्याएं बन रही हैं और आपके रिजल्ट्स भी प्रभावित होते लग रहे हैं। तो आपकी पढ़ाई सुचारू रूप से चल सके, परिणाम अच्छे ढंग से प्राप्त हो सके, उसके लिए माँ सरस्वती की पूजा अवश्य करें। अगर मंत्रों का जाप कर सकते हैं माँ सरस्वती जी का, नहीं तो सरस्वती चालीसा करें। अगर मंत्र नहीं कर सकते हैं तो मंत्र कर सकते हैं तो ओम या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, ये है मंत्र। इसकी तीन माला या एक माला। दूसरा दूसरा उपाय आपको क्या करना है, नित्य प्रतिदिन हनुमान जी के मंदिर में जाएं, हनुमान जी के सामने बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें। ये आप छात्र लोग उपाय अवश्य करें। और दूसरा उपाय वो ये बनता है कि देखिए शनिवार का दिन है आज, शनि देव के मंदिर में जाएं और शनि देव के मंदिर में जाकर के, क्यों? क्योंकि आपके ऊपर ढैया का भी प्रभाव बना हुआ है शनि की, तो शनि के उपाय करें, शनि महाराज के दान करें शनि मंदिर में जाकर के और शनि देव को प्रसन्न करें। आगे बात करते हैं धनु राशि के जातकों के लिए। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि जिनका सेजिटेरियस साइन है, आप जो छात्र हैं धनु राशि के, आप काफ़ी कुछ अच्छा करेंगे। और मैं संतान की ओर से भी बताना चाहूँगा कि संतान की ओर से भी माता पिता को धनु राशि के जो जातक हैं अच्छा परिणाम प्राप्त होने के योग बने हुए हैं और धन का भी आगमन होता रहेगा, सामान्य से मध्यम इनकम आपको होती रहेगी और सेविंग्स भी आपकी अच्छी चलती रहेंगी। या पहले कहीं अगर आपने अपना पैसा इन्वेस्ट किया है या सेव किया है, उसके भी अच्छे रिटर्न आपको मिलने की पूरी संभावना है। बस थोड़ा सा अपने हेल्थ का ध्यान रखिएगा। हेल्थ में भी विशेष रूप से खान पीन का, पेट से संबंधित व्याधियां आपको कर सकती हैं परेशान। और प्रिय साथियों, थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि अगर दूर दराज की यात्राएं कर रहे हैं तो थोड़ा संभल करके करें। हो सकता है उसमें आपको कोई तकलीफ या कठिनाई का सामना भी करना पड़ सकता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। विरोधी शांत रहेंगे, ज़्यादा आपको परेशान या टेंशन नहीं दे पाएंगे। हाँ, कार्य क्षेत्र में थोड़ी दूसरी समस्याएं जरूर रहेंगी जिनको लेकर के आप परेशान रह सकते हैं। तो उसके लिए तो फिर आपको देखिए यही है कि आप अगर किसी गरीब कन्या की विवाह में मदद कर सकते हैं तो ये बहुत आपके लिए राहु को शांत करेगा, राहु का इलाज है ये। और दूसरा है कि देखिए आप धनु राशि के जातक तो जो हैं पूरे महीने अगर हनुमान जी की भक्ति करते हैं तो इससे ऊपर कोई उपाय और है ही नहीं। हनुमान जी की सेवा करें और हनुमान जी के श्री चरणों में जाकर के आप पान के ग्यारह पत्ते लेकर के कलावे में मौली में बांध करके माला बना करके उनकी हनुमान जी को चढ़ाएं और मीठे का भोग लगा करके सभी में वितरित करें प्रसाद। ये आप करें और वहीं बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ आप करें और हनुमान जी की आरती। ये आपके लिए सबसे बेस्ट उपाय है, सबसे बेस्ट रेमेडी।
आगे बात करेंगे मकर राशि के जो जातक हैं, जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। प्रिय साथियों, आपके ऊपर भी शनि की साढ़े साती का प्रभाव है, तो शनि के उपाय, शनि देव का दिन है कल, जरूर करें। शनि देव से संबंधित चीज़ों का दान जरूर करें, शनि देव की पूजा करें, शनि के मंत्रों का जाप करें, शनि चालीसा का पाठ करें, शनि देव की आरती करें। उपाय तो ये आपके लिए बनता ही है, ये तो आपको वैसे भी करना ही है कल के दिन, शनिवार के दिन, क्योंकि कल शनिवार है। अब हम एक दिन पहले का जो राशिफल है उसकी एक दिन पहले आपसे चर्चा करते हैं, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि कल यानी कि 25 मई। तो प्रिय साथियों, <clears throat> दूसरी ओर आपका जो पराक्रम है जिसमें कमी के संकेत मिल रहे हैं ग्रहों के द्वारा, और भाग्य भी आपका कहीं ना कहीं भाग्य के द्वारा भी कुछ कमी बन रही है, भाग्य में अवरोध पैदा हो रहे हैं। हालांकि मित्र आपके पूरा साथ देंगे, मित्रों का सहयोग प्राप्त करेंगे और धन का भी आगमन चाहे रुक रुक करके ही हो, चाहे थोड़ी मात्रा में ही हो, लेकिन जरूर होगा। तो धन का आगमन भी रहेगा और सेविंग्स आपकी बहुत अच्छी रहेंगी। इन्वेस्टमेंट जहाँ भी करना चाहते हैं खुले दिल से करें, अच्छी रिटर्न आपको हासिल होगी। प्रिय साथियों, स्टूडेंट्स की भी बात कर लेता हूँ कि स्टूडेंट्स भी जो हैं सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति उनको भी अवश्य होगी। लेकिन उपाय अगर आप करते हैं तो शनिदेव का उपाय तो मैंने बताया ही बताया ही है आपको। साथ में आप दूसरा एक और उपाय ये भी कर सकते हैं कि आज के दिन आप शनिवार के दिन काली चीज़ों का दान करें। काला कपड़ा है, लोहा है, ऐसी चीज़ों का दान, काली उड़द की दाल है। और जो महिलाएं हैं वो पीपल के वृक्ष में जाकर के संध्या के समय सरसों के तेल का दीपक जलाएं और जो पुरुष हैं वो शनि मंदिर में जाकर के पूजा करें। ये सबसे बड़ा उपाय है। और साथ ही हनुमान जी की पूजा ना करना भूलें। आप अगर आज के दिन मंगल स्तोत्र का पाठ करते हैं तो आपको बहुत ही अति उत्तम परिणामों की प्राप्ति होगी। आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों। कुंभ राशि के जातकों पर भी शनि की साढ़े साती का प्रभाव है, लेकिन ये जो शनि की साढ़े साती आप कुंभ राशि पर है, शनि देव के द्वारा एक पंच महापुरुष राजयोग का भी निर्माण हो रहा है, तो टेंशन तो आपको बराबर रहेगी दिमागी तौर पे, लेकिन आपके कार्य भी ऐसे बनेंगे कि जो आप जिसके विषय में आपने कल्पना भी नहीं की होगी। साथियों, आपका चाहे वर्क प्लेस हो, वर्क प्लेस में भी थोड़ा सा जो कार्यों में आपको सफलता हासिल होगी या उन्नति आप करेंगे वो थोड़ा स्लो स्पीड से होगा। आप अगर चाहते हैं कि आज के दिन ही मैं कुछ ऐसा कर रहा हूँ और या करके कुछ दिखाता हूँ तो मुझे आज या कल ही कुछ मिल जाए, वो तो नहीं है संभव, लेकिन हाँ थोड़ा देर से हो सकती है, लेकिन बहुत जो भी कुछ मिलेगा बहुत अच्छा मिलेगा आपको, उससे आप बहुत काफ़ी हद तक संतुष्ट रहेंगे। पराक्रम भी आपका अच्छा बना रहेगा, पराक्रम को लेकर के भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी। वैवाहिक जीवन में थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, लेकिन ओवरऑल एवरेज अगर देखें तो हम 60% कह सकते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन सुखद है।
प्रिय साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहूँगा कि देखिए, कार्य क्षेत्र में थोड़ी बहुत आज के दिन आपको समस्याएं आ सकती हैं और ये समस्याएं जो हैं आपके विरोधी आपके लिए पैदा कर सकते हैं, तो विरोधियों से बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है। और जो भी आप अपना कार्य कर रहे हैं, किसी के ऊपर आप ब्लाइंड फेथ ना करके चलें। ब्लाइंड फेथ नहीं करना, अगर आप ब्लाइंड फेथ करेंगे तो नुकसान में रह जाएंगे। तो इसलिए जो भी आप कार्य कर रहे हैं स्वयं करें और उस पर पूरी निगरानी रखें, पक्का पूरा उसको नोटिस में लेते रहें चीज़ों को बराबर, तो आपका जो है दिन आज का अच्छा निकलेगा। और थोड़ा सा पेशेंस भी रखना है, कड़क भाषा का इस्तेमाल नहीं करना। जो भी जिसके साथ भी आप करें अच्छा व्यवहार करें, बोलचाल से ढंग से रहें। अगर आपने उल्टा सीधा बात किया, किसी को बिना सोचे समझे कुछ भी बोल दिया, तो आपका कोई भी जो ऐसा सामने वाला व्यक्ति है वो हर्ट हो सकता है, दुखी हो सकता है, तो वो भी ठीक नहीं है। तो आप किसी पर अननेसेसरी अनावश्यक रूप से क्रोध ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। उपाय आपके लिए बनता है कि शनि चालीसा का पाठ करें या शनि के मंत्रों का जाप करें, एक माला या तीन माला। ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनिश्चराय नमः या ओम शम शनिश्चराय नमः, इन मंत्रों में से किसी का भी जाप कर सकते हैं, शनि चालीसा कर सकते हैं, शनि स्तोत्र का भी पाठ कर सकते हैं। और काली वस्तुओं का आप दान करें, जैसे काली उड़द की दाल है और या लोहा है, काला कपड़ा है, सरसों का तेल है इत्यादि। और इसके अतिरिक्त दूसरा उपाय आप क्या करें, राहु स्तोत्र का पाठ भी करें। राहु स्तोत्र का करें, मंगल स्तोत्र का करें, दोनों करें तो आपके समझ लीजिए कि सारे तकलीफें दूर। आप जो अब हमारे मीन राशि के जातक हैं उनके विषय में बात करेंगे। आपके ऊपर भी शनि की साढ़े साती आरंभ हो चुकी है, तो कहीं ना कहीं मानसिक तौर पे दबाव और प्रेशर तो आप पर रहेगा, लेकिन आप नकारात्मक सोच की तरफ ना जाएं। प्रेशर तो जरूर रहना है क्योंकि शनि की साढ़े साती है, लेकिन आप ऐसा नहीं है कि बिल्कुल अपनी सोच को ही नकारात्मक कर लें। सोच नकारात्मक नहीं रखनी है, सोच अपनी पॉजिटिव रखेंगे तभी चीज़ें आप आगे की अच्छे ढंग से पूरी कर पाएंगे। अन्यथा अगर आपने नकारात्मक सोच की तो आप अपने आगे आने वाले जो भी कार्य करने हैं उनको नहीं कर पाएंगे सफलतापूर्वक। इस बात का जरूर ध्यान रखना है। और कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाना है किसी भी रिजल्ट को अचीव करने के लिए, इस बात का भी ध्यान बराबर रखिए। बराबर हम बोल रहे हैं ये बात, कोई भी गैर कानूनी असंवैधानिक तरीका एडॉप्ट बिल्कुल ना करें, कहीं पर भी ना करें। बुद्धि आपकी इस ओर चलेगी, इसीलिए हम बार बार जोर दे करके बोल रहे हैं कि ना करें। प्रिय साथियों, यूं तो घर गृहस्थी, घर परिवार के जो लोग हैं उनके साथ अच्छे संबंध रहेंगे और थोड़ा सा बुजुर्गों का आशीर्वाद आप लेने में कंजूसी करेंगे, लेकिन मैं ये कहूँगा कि उनका आशीर्वाद परम आवश्यक है। उनके प्रातःकाल उठ करके चरण छुएं और उनका आशीर्वाद अवश्य लें।
किसी भी बात को लेकर के अगर वो आपसे नाराज़ होते हैं या आप पर क्रोध करते हैं तो आप उसका बिल्कुल बुरा ना मानें और आप हो सके तो उनकी बातों को इग्नोर करें और बस ऐसा उनको इग्नोर ना करें, उनकी बातों को इग्नोर करें। मैं ये कहना चाहता हूँ। भाग्य का भरपूर सहयोग आपको मिलता रहेगा। थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ कमी जरूर रहेंगी भाग्य में, लेकिन फिर भी तकरीबन 50 से 60% भाग्य का सपोर्ट आपको मिल रहा है और पराक्रम भी आपका मध्यम बना रहेगा। थोड़ा बहुत आलसी स्वभाव भी रहेगा, थोड़ा ये भी सोचेंगे कि नहीं पराक्रम भी आवश्यक है, मेहनत भी आवश्यक है, परिश्रम आवश्यक है, करना चाहिए तो करेंगे और करेंगे तो उसके रिजल्ट्स भी आपको मिलेंगे। प्रिय साथियों, मैं एक बात और आपको कह दूं कि वर्क प्लेस से संबंधित जो भी चैलेंजेज आपके सामने आ रहे हैं उनको लेकर के निराश नहीं होना है। तो सबसे पहली बात तो ये कि अभी क्योंकि ये लंबे समय तक ऐसी स्थिति रहेगी, आज की ही बात हम नहीं कर रहे हैं, तो एक तो जहाँ तक हो सके आप शिव सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करते रहें और भगवान शंकर जी की पूजा, वो शिव सहस्त्र नाम शंकर जी की पूजा है, और शिवलिंग पर जल जरूर चढ़ाते रहें। शिवलिंग पर जल चढ़ाएंगे, काले तिल ऊपर से चढ़ाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करें तो आपके लिए काफ़ी कुछ चीज़ें ठीक रहेंगी। और आपको क्रोध अधिक ना आए, आपकी बुद्धि ठीक रहे, उसके लिए हनुमान जी की भी पूजा करना बहुत आवश्यक है। आज के दिन आप हनुमान जी की भी पूजा करें और हनुमान जी की पूजा हनुमान जी के मंदिर में जाके उनकी प्रतिमा के सामने बैठ करके ही करना बेहतर होगा। हनुमान जी की पूजा क्या करें, आप हनुमान स्तोत्र का पाठ करें, बहुत अच्छा रहेगा। हनुमान जी की अंत में आरती करें तो ये, और प्रसाद बांटें, तो ये जो उपाय करेंगे तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। तो प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, मेष से लेकर मीन तक, उनका दैनिक राशिफल दिनांक 25 मई सन 2024 दिन शनिवार का। ये आपको चर्चा और ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे दूसरे लोगों में तो वे भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे बनते हैं वे सभी जो एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक को लेकर बनते हैं वे सभी पूरी नोटिफिकेशंस के साथ समय रहते आप तक पहुंच जाएं और आप उनका लाभ ले सकें, तो फिर आप बेल आइकन जरूर पुश कीजिएगा। तो साथियों, अब हम अपने इस कार्यक्रम का यहाँ पर समापन करेंगे और अपने सभी आप प्रिय दर्शकगणों से, व्यूअर्स से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।